हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों। तो आज हम लोग geography का chapter 2 का part 3 वीडियो देख रहे हैं और जिसका part 1 और part 2 पहले बन चुका है। अगर आप part 1 part 2 नहीं देखें तो देख सकते हैं। तो ये class 8 का वीडियो है, आप थंबनेल को देख के समझ ही गए होंगे। तो हम लोग चलते हैं अपने चैप्टर की ओर। तो आज का टॉपिक हमारा है मृदा, मिट्टी। तो इस वीडियो में हम लोग मिट्टी के बारे में पढ़ेंगे, class 8 chapter 2 और सब्जेक्ट है भूगोल। मृदा संसाधन। मृदा संसाधन, रीना, सुरेश, सलमा और सुखविंदर एक साथ मिट्टी से खेल रहे थे। मतलब रीना, सुरेश, सलमा और सुखविंदर एक साथ मिट्टी से खेल रहे थे। रीना मिट्टी से गाड़ी बना रही थी तो सुरेश मिट्टी की गोलियां। रीना मिट्टी से गाड़ी बना रही थी तो सुरेश मिट्टी की गोलियां बना रही था। सभी अपने अपने कामों में व्यस्त एवं खुश थे। अचानक सुखविंदर बोला, इतनी मिट्टी आई कहाँ से? क्या मिट्टी के बिना भी चीजें उग पाती हैं? रीना बोली, देखो ना, पृथ्वी पर जितने भी पेड़ पौधे, घास एवं झाड़ियाँ पाई जाती हैं, उनमें से तो अधिकांश मिट्टी में ही तो उगते हैं। बात सही बोली रीना। रीना बोलती है कि जो पेड़ होते हैं, पेड़ पौधे, घास, झाड़ियाँ, ये सब मिट्टी से ही तो उगते हैं। सुरेश बोला, मेरी दीदी बता रही थी कि पौधे अपना भोजन एवं आवश्यक पोषक तत्व मिट्टी से ही प्राप्त करते हैं। मृदा पृथ्वी के सबसे ऊपर, भूपटल के ऊपर, मतलब सबसे ऊपर पाई जाती है। मृदा पृथ्वी के सबसे ऊपर पाई जाती है। इस सतह से पेड़ पौधों की वृद्धि के लिए सभी जरूरी खनिज तत्व, पोषक तत्वों एवं चट्टानों के कण मौजूद होते हैं। पोषक तत्वों के रूप में मृदा में ह्यूमस, वायु, जल, सूक्ष्म जीवाणु उपस्थित रहते हैं। अब सुरेश बोल पड़ता है कि भाई मेरी दीदी बताती है कि पौधे अपना भोजन खुद से बना, पौधे अपना भोजन और आवश्यक पोषक तत्व जो उनको चाहिए वो सब मिट्टी से प्राप्त करते हैं। और मृदा जो है पृथ्वी के सबसे ऊपर, सबसे ऊपर पाई जाती है, मतलब पृथ्वी के सबसे ऊपर मृदा पाई जाती है, यानी मिट्टी पाई जाती है। और इस सतह में पेड़ पौधों की वृद्धि के लिए सभी जरूरी खनिज, खनिज तत्व, पोषक तत्व, चट्टानों के कण मौजूद होते हैं। तो ये चीज़ सुरेश बोलता है। अब देखिए, मिट्टी को ही मृदा संसाधन कहा जाता है। ये देखो येलो बॉक्स में क्या कह रहा है, मिट्टी को ही मृदा संसाधन। तो कोई पूछ दे कि मृदा संसाधन किसको कहते हैं, तो आपको बोलना है मिट्टी, मिट्टी को मृदा संसाधन कहते हैं। और ह्यूमस किसको बोलते हैं, अब ये देखिए, मृदा में पेड़ पौधों, जीवों एवं अन्य सड़े गले पदार्थों को अवशेषों का ह्यूमस कहते हैं। जैसे अचानक से क्या हुआ कि कुछ पेड़ पौधे या जीव जंतु अंदर दब गए हैं, तो वो सब क्या होंगे, वो ह्यूमस होंगे। तो ये चीज़ हमने बता दिया। अब हम पढ़ेंगे मृदा का उपयोग। यहाँ पे सलमा बोली, रीना तुम बताओ तो मृदा के क्या-क्या उपयोग हैं। रीना सोच में पड़ गई और कुछ देर बाद बोली, देखो फसलों की खेती करने में, बात तो सही बोली, मृदा के लिए मतलब मिट्टी के लिए क्या जरूरी है, फसलों की खेती करने में, पेड़ पौधों, घास, झाड़ियों को उगाने में, ये भी बात सही बोली है। गृह निर्माण में, गृह निर्माण में ये भी बात सही बोली। मूर्तियां बनाने में, गृह निर्माण में और मूर्तियां बनाने में ये मृदा का उपयोग है। ईंट, खिलौने, गमला, घड़ा, सुराही, खपड़ा इत्यादि बनाने में। सुखविंदर बोल उठा, अब मैं बताऊंगा। मिट्टी के गिलास, दिया, कलश इत्यादि बनाने में तथा मेंढ, बांध, तटबंध, कच्ची सड़क इत्यादि के निर्माण में भी तो मिट्टी का उपयोग होता है। ये कौन बोला है बात? सुखविंदर बोला है। अब हम पढ़ेंगे अगला टॉपिक, मृदा निर्माण। सुरेश ने कहा, आखिर इतनी मिट्टी बनती कैसी है? सुरेश का प्रश्न बहुत अच्छा है, आखिर इतनी मिट्टी बनती कैसी है? आसपास में मिट्टी का क्या-क्या उपयोग होता है, सूची बनाइए। ये एक्टिविटी आपको मिला है कि आसपास में मिट्टी का क्या-क्या उपयोग होता है, आप उसका सूची बनाइए। ये आप खुद से करोगे। मिट्टी का क्या-क्या उपयोग है आप बनाइए। अब देखिए, तो सलमा बोलती है, जब सुरेश पूछता है कि आखिर इतनी मिट्टी बनती कैसी है, तो सलमा बोलती है कि किसी स्थान की मृदा के निर्माण में वहाँ उपस्थित मौलिक चट्टान, मतलब जो चट्टान है उसके बारे में बोल रही है, वहाँ उपस्थित मौलिक चट्टान, क्षेत्र की जलवायु, वनस्पति, सूक्ष्म जीवाणु, क्षेत्र की ऊंचाई, ढाल तथा समय का योगदान होता है।
समय का योगदान होता है। क्या चाहिए? तो किसी स्थान के मृदा के निर्माण में वहाँ के उपस्थित मौलिक चट्टान हो गया, क्षेत्र की जलवायु हो गया, वनस्पति, सूक्ष्म जीवाणु, क्षेत्र की ऊंचाई, ढाल तथा समय का योगदान। मृदा निर्माण प्रक्रिया में सबसे पहले मौलिक चट्टानें टूटती हैं। मौलिक चट्टानें यानी चट्टानें सबसे पहले टूटती हैं और टूटे हुए कणों के और महीन होने की प्रक्रिया अनवरत चलती रहती है। हजारों लाखों वर्षों बाद वह चट्टानी टुकड़ा भौतिक, रासायनिक और जैविक ऋतु क्षरण से महीन कणों में बदल जाता है। वह चट्टानी टुकड़ा भौतिक और रासायनिक एवं जौनिक जैविक ऋतु क्षरण से महीन कणों में बदल जाता है, जो मृदा कहलाता है। जो क्या कहलाता है? मृदा कहलाता है। सामान्यतः एक सेंटीमीटर मोटी सतह वाली मृदा के निर्माण में सैकड़ों हजारों वर्ष लग जाते हैं। रीना बोली, बाप रे, मिट्टी बनने की इतनी लंबी प्रक्रिया है। मैं तो सोचती थी कि मिट्टी अपने आप बन जाती है। रीना बोलती है, बाप रे, मिट्टी बनने की इतनी लंबी प्रक्रिया है, मैं तो सोचती थी कि मिट्टी अपने आप बन जाती है। आगे हम देखते हैं जैविक एवं रासायनिक ऋतु क्षरण। पेड़ पौधे, पेड़ पौधों, जीव जंतुओं, मानवीय क्रियाओं तथा जल की प्रक्रिया से चट्टानों का टूटना एवं गलना रासायनिक ऋतु क्षरण कहलाता है। कोई पूछे कि रासायनिक ऋतु क्षरण क्या है तो आपको बता देना है, देखिए कि पेड़ पौधों, जीव जंतुओं, मानवीय क्रियाओं तथा जल की प्रतिक्रिया से चट्टानों का टूटना, जल की प्रतिक्रिया से चट्टानों का टूटना एवं गलना रासायनिक ऋतु क्षरण है। और भौतिक ऋतु क्षरण, तापमान में उतार चढ़ाव, तुषार क्रिया तथा चट्टानी परतों में परतों के फैलने सिकुड़ने से चट्टानों का टूटना भौतिक ऋतु क्षरण है कहलाता है। फिर से एक बार समझ लीजिएगा, तापमान में उतार चढ़ाव मतलब जो टेम्परेचर का ऊपर नीचे होना, तुषार क्रिया तथा चट्टानी परतों के फैलने सिकुड़ने के चट्टानों का टूटना भौतिक ऋतु क्षरण है। अब देखिए मिट्टी के विभिन्न स्तर, यहाँ मिट्टी के जो स्तर होते हैं उसके बारे में दिया। देखिए स्तर अ, स्तर ब, स्तर स, स्तर द, मतलब ए बी सी डी, ये तीन तरह का स्तर बताया है, जो सॉरी चार तरह का स्तर। स्तर अ जो है उसमें ह्यूमस पाया जाता है, स्तर ब जो है बालू एवं पंक पाए जाते हैं। स्तर स जो है ऋतुक्षरित कण पाया जाता है और स्तर द मौलिक चट्टान पाए जाते हैं। स्तर द में मौलिक चट्टान पाया जाता है। देख लीजिए, ये उसका लेबल है। सुखविंदर ने कहा, मृदा निर्माण की प्रक्रिया काफ़ी लंबी अवधि में पूरी होती है। बात सही है कि मिट्टी जो निर्माण की प्रक्रिया है वो काफ़ी लंबी अवधि में पूरी होती है। इस दौरान मृदा के तीन स्तर तैयार हो जाते हैं। इन्हें ऊपर से नीचे की ओर क्रमशः अ से ब, अ स्तर, ब स्तर और स स्तर, स स्तर कहा जाता है। ऊपरी स्तर अ में ह्यूमस अधिकता होती है। अभी कुछ देर पहले वीडियो को थोड़ा पीछे करके आप देख सकते हैं, जो हम लेवल बताए हैं स्तर अ में ह्यूमस पाया जाता है, उसके बारे में यहाँ बताया जा रहा है। ऊपरी स्तर अ में ह्यूमस की अधिकता होती है, ब स्तर में बालू एवं पंख की प्रधानता होती है, स स्तर में ऋतु क्षरण से प्राप्त चट्टानों के कण मिलते हैं। स स्तर में क्या मिलता है? ऋतु क्षरण से प्राप्त चट्टानी कण मिलते हैं, जबकि सबसे निचले स्तर में मूल चट्टान होती है। इसे स्तर द भी कहा जाता है। ऋतु क्षरण भी इसके पहले मैं बताया था, तो थोड़ा सा वीडियो को पीछे करके आप देख लीजिए।